नमस्कार, आप देख रहे हैं Jansatya News और मैं हूँ आपके साथ भारती सिंह। bulletin की शुरुआत करते हैं। देश की राजधानी दिल्ली में कई इलाकों में मंगलवार को हल्की बारिश होने से मौसम सुहावना हो गया। वहीं गुजरात में भारी बारिश के कारण बाढ़ जैसी स्थिति बनी हुई है। दिल्ली में हल्की बारिश होने से मौसम के मिजाज में बदलाव आया है। बारिश से मौसम सुहावना हो गया, साथ ही तापमान में गिरावट आई है। दिल्ली के ज्यादातर इलाकों में आज आसमान में बादल छाए हुए, साथ ही हवाएँ भी चल रही हैं। मौसम विभाग के मुताबिक मानसून अभी पूरे जोर पर है। इस हफ्ते कई राज्यों में भारी बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के मुताबिक अगले तीन दिनों में महाराष्ट्र, गुजरात के कई हिस्सों में भारी बारिश हो सकती है। विभाग ने इसके मद्देनजर अलर्ट जारी किया है। अगले 24 घंटों के दौरान पश्चिम बंगाल, बिहार, उत्तर प्रदेश, सिक्किम, छत्तीसगढ़, आसाम, मध्य प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक और मेघालय में अच्छी बारिश के आसार हैं। दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान के कुछ हिस्सों में हल्की बारिश हो सकती है। उत्तर प्रदेश में भी मौसम ने करवट ली है और सोमवार को कई इलाकों में बारिश हुई। पिछले 24 घंटे के दौरान राज्य के पूर्वी हिस्से में वर्षा हुई। वहीं सूबे के पश्चिम भागों में कुछ जगहों पर बादल बरसे। राजधानी लखनऊ और आसपास के जिलों में सुबह से ही बारिश का सिलसिला शुरू हुआ। हालाँकि दिन चढ़ने के साथ ही हल्की धूप निकलने से उमस बढ़ गई, मगर शाम होते होते मौसम ने फिर करवट ली है और बदली छा गई। अगले 24 घंटे के दौरान भी राज्य के पूर्वी हिस्सों में ज्यादातर स्थानों पर, जबकि पश्चिम भागों में अनेक जगहों पर बारिश होने का अनुमान है। कुछ स्थानों पर भारी वर्षा भी हो सकती है। बारिश का यह सिलसिला 9 जुलाई तक जारी रहने की संभावना है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। देश में कोरोना टेस्ट एक करोड़ के पार हो गए हैं। संक्रमण का पता लगाने के लिए 1115 लैब में जाँच चल रही है। टेस्टिंग एक तरफ जहाँ देश में कोरोना संक्रमितों का आंकड़ा बढ़ रहा है, वहीं लगातार कोरोना संक्रमणों की टेस्ट के भी आंकड़े बढ़ रहे हैं। देश में इस वक्त एक करोड़ से ज्यादा कोरोना टेस्ट किए जा चुके हैं। Indian Council of Medical Research के अधिकारी ने बताया कि आज सुबह 11 बजे तक देश में एक करोड़ चार हजार एक सौ एक कोरोना टेस्ट किए जा चुके हैं। पूरी दुनिया में भारत अब तीसरे नंबर पर सबसे ज्यादा संक्रमित देश बन चुका है। इससे पहले तीसरे नंबर पर रूस संक्रमित था। रूस अब पूरी दुनिया में चौथे नंबर पर सबसे संक्रमित देश बन चुका है, जहाँ पर संक्रमितों का आंकड़ा छह लाख इक्यासी हजार के पार पहुँच चुका है। वहीं भारत की अपेक्षा जहाँ पर मरने वालों का आंकड़ा भी कम है। यहाँ पर अभी तक 10,161 लोगों की मौत हुई है। वहीं भारत अब यूके और ब्राजील के बाद सबसे ज्यादा संक्रमित देश है। वैश्विक स्तर पर मरने वालों की संख्या अब तक पांच लाख तैंतीस हजार के पार पहुँच चुकी है। वहीं संक्रमितों की संख्या एक करोड़ चौदह लाख उन्नीस हजार के पार पहुँच गई है। इस बीमारी से पूरी दुनिया में यूएस सबसे ज्यादा प्रभावित देश हुआ है। चीन के वुहान से फैले इस वायरस से बचने के लिए सभी देश अपने स्तर पर प्रयास कर रहे हैं।
बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। बिहार के मुख्यमंत्री आवास पर कोरोना वायरस की एंट्री हो गई है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की भतीजी कोरोना वायरस से संक्रमित पाई गई हैं। उनका इलाज पटना एम्स में चल रहा है। बिहार में कोरोना संक्रमण तेजी से बढ़ रहा है। अब मुख्यमंत्री आवास पर कोरोना वायरस की एंट्री हुई है। इसके साथ ही पूरे परिवार को होम क्वारंटाइन कर दिया गया है और सबका टेस्ट किया जा रहा है। गौरतलब है कि सीएम नीतीश कुमार की भतीजी भी सीएम आवास में रहती हैं। सोमवार को उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई। इसके बाद उन्हें पटना के एम्स में भर्ती करा गया। पूरे सीएम आवास को सैनिटाइज किया गया है और पूरे परिवार को क्वारंटाइन कर दिया गया है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। यूपी में फरार गैंगस्टर vikas dubey को लेकर नए खुलासे हो रहे हैं। शक है पुलिस में कुछ लोगों ने मुखबिरी की है। फिलहाल एसएसपी की जांच लखनऊ आईजी के हवाले कर दी गई है। वायरल ऑडियो भी सामने आया है जिसमें शहीद सीओ एसएसपी को बता रहे हैं कि सीओ विनय तिवारी उनकी बात नहीं सुनते। कानपुर में बिल्लौल के शहीद सीओ देवेंद्र मिश्र के मोबाइल में मिली रिकॉर्डिंग में साफ पता चल रहा है कि उन्होंने चौबेपुर के दरोगा विनय तिवारी की शिकायत एसएसपी अनंत देव से की थी। इसके बावजूद भी एसएसपी अनंत देव ने कोई एक्शन नहीं लिया। यह ऑडियो शहीद सीओ देवेंद्र मिश्रा की बेटी वैष्णवी मिश्रा ने वर्तमान एसएसपी दिनेश कुमार को सौंप दिया है। बता दें कि घटना के बाद से सीओ विनय तिवारी को सस्पेंड कर दिया गया है। फिलहाल इस bulletin में इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया, इसे लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।